हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। हिंदू धर्म में दान का खास महत्व है। व्यक्ति को दान करते रहना चाहिए क्योंकि मरणोपरांत सारी चीज़ें यही छूट जाती हैं, लेकिन पुण्य कर्म ही व्यक्ति के साथ जाता है। इसलिए अपने सामर्थ्य के अनुसार हमें दान करते रहना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार हर व्यक्ति को अपनी कमाई का कुछ हिस्सा दान करना चाहिए क्योंकि इससे अधिक पुण्य काम और कुछ भी नहीं। वेद ग्रंथ, शास्त्र और पुराण में भी दान के महत्व के बारे में बताया गया है, लेकिन दान देने के कुछ नियम होते हैं। इसलिए जाने अनजाने में किसी भी चीज़ का दान किसी भी दिन करना आपको भारी पड़ सकता है। इससे आपको पुण्य फल की जगह परेशानियाँ झेलनी पड़ सकती हैं। शास्त्रों में सप्ताह के सातों दिनों के लिए नमक से लेकर चीनी और वस्त्र से लेकर आभूषण अलग-अलग चीज़ों के दान देने के दिन निर्धारित किए गए हैं, इसलिए आपको इसी के अनुसार दान देना चाहिए। तो चलिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि हम सप्ताह के किस दिन किस चीज़ का दान करें और किसी चीज़ का दान कब सही है और कब गलत, अर्थात किस परिस्थिति में दान किसी चीज़ का सही है और किस परिस्थिति में गलत। इस जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और हाँ, अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए जानते हैं कि हमें किस दिन किन चीज़ों का दान करना चाहिए। लेकिन उससे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि दान का क्या अर्थ होता है। दोस्तों, अपनी किसी वस्तु का स्वामी किसी दूसरे व्यक्ति को बना देना दान का अर्थ होता है। दान लेने की स्वीकृति मन से, वचन से या शरीर से दी जा सकती है। दान को स्वीकार करना प्रतिग्रहण है। ये सिर्फ किसी चीज़ को लेना नहीं है। जिस चीज़ को लेने से अदृष्ट आध्यात्मिक पुण्य प्राप्त हो जाता है और जिसे देते समय पवित्र मंत्र पढ़े जाते हैं, वही दान है। भिखारी को भीख दी जाती है। शास्त्र के अनुसार भिखारी को भीख देना दान नहीं कहा जाता है। अब आइए जानते हैं कि दान कितने प्रकार का होता है। दोस्तों, शास्त्रों में दान के चार प्रकार बताए गए हैं। अगर सही जगह दान ना किया जाए तो उसका फल नर्क भी हो सकता है। दान मनुष्य को नर्क, मृत्युलोक, स्वर्ग और भगवान की कृपा प्रदान करा सकता है। अगर आप संक्षेप में कहें तो दान दो प्रकार का भी कह सकते हैं। एक तो माया के निमित्त किया गया दान और दूसरा भगवान के निमित्त किया गया दान। लेकिन अगर विस्तार पूर्वक कहा जाए तो दान के चार प्रकार होते हैं, क्योंकि एक तो माया है जिसके तीन गुण हैं और एक भगवान। माया के अंतर्गत तीन प्रकार का दान आता है, सात्विक, राजस और तामस।
सात्विक दान, अगर हम सात्विक व्यक्ति को दान करते हैं तो हमें स्वर्ग मिलता है और अगर हम किसी राजसी व्यक्ति को दान करते हैं तो हमें राजसी फल मिलता है। अगर तामसी व्यक्ति को दान करते हैं तो नर्क मिलता है, क्योंकि उस व्यक्ति ने उस पैसे का दुरुपयोग किया तो आप भी उस अपराध में भागीदार होते हैं। ये तीनों ही दान नश्वर दान होते हैं। चौथा है हरिदान। अगर भगवान के निमित्त हम दान करते हैं तो हमें भगवान की कृपा मिलती है, भगवान की वस्तु मिलती है, यानी दिव्य आनंद मिलता है। दान के ही फल से हरिश्चंद्र महापुरुष हो गए और गोलोक पे गए। ऐसे ही राजा बलि भी थे, जिन्होंने कोई तपस्या नहीं की, केवल दान के बल से भगवान को प्राप्त किया। तो भगवान के निमित्त किया गया दान सर्वोच्च दान होता है, इसलिए जहाँ तक हो सके भगवान के निमित्त ही हमें दान करना चाहिए, भले ही हम एक रुपया क्यों ना दान करें। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार हर व्यक्ति को अपनी कमाई का कुछ हिस्सा दान जरूर करना चाहिए, क्योंकि इससे अधिक पुण्य का काम और कुछ भी नहीं होता है। दान लेने के कुछ नियम भी होते हैं, इसलिए जाने अनजाने में किसी भी चीज़ का दान देना और किसी गलत दिन दान देना आपको परेशानी में डाल सकता है। शास्त्रों में सप्ताह के सात दिनों में लेकर के नमक से लेकर चीनी और वस्त्रों से लेकर आभूषण तक अलग-अलग चीज़ों का दान देने के दिन निर्धारित किए गए हैं, इसलिए आपको इन्हीं के अनुसार दान देना चाहिए। तो चलिए जानते हैं कि सप्ताह के किस दिन किन चीज़ों का दान हमें करना चाहिए। सबसे पहले जानेंगे रविवार के दिन हमें क्या दान करना चाहिए। रविवार के दिन का संबंध सूर्य देव से होता है, इसलिए आपको गेहूं, लाल फूल, गुड़ और माणिक्य रत्न जैसी चीज़ों का दान करना चाहिए। रविवार को किए गए इन चीज़ों के दान से आपको यश, सम्मान और कीर्ति की प्राप्ति होती है। सोमवार के दिन आपको किन की चीज़ों का दान करना चाहिए? हिंदू धर्म के अनुसार सोमवार का दिन भगवान शिव और चंद्रदेव से संबंधित होता है, इसलिए आपको सफ़ेद रंग की चीज़ों, चावल, सफ़ेद वस्त्र, सफ़ेद फूल, शक्कर, नारियल आदि चीज़ का दान करना चाहिए। इन चीज़ों के दान से भगवान शिव की कृपा प्राप्त होती है और कुंडली में चंद्रमा भी मजबूत होता है। मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा के लिए शुभ होता है और इस दिन किए गए दान से मंगल ग्रह भी मजबूत होता है। मंगलवार को लाल फूल, लाल चंदन, लाल वस्त्र, बादाम और तांबे के पात्र का दान करना चाहिए। बुधवार के दिन भगवान गणेश की पूजा की जाती है और यह दिन बुध ग्रह से भी संबंधित होता है। बुधवार के दिन हरे रंग की वस्तुओं का दान करना शुभ होता है। गरीब और जरूरतमंद व्यक्तियों को आप बुधवार के दिन हरे मूंग की दाल, हरी सब्जियां, हरी चूड़ियां और हरे वस्त्रों का दान करें। बृहस्पतिवार के दिन यानी गुरुवार के दिन आप पीली चीज़ों का दान करें। इस दिन पीले रंग की चीज़ों का दान करना शुभ होता है। इससे धन, समृद्धि, वैभव और यश की प्राप्ति होती है। इसलिए आप पीली दाल, पीले वस्त्र, पीले फल, गुड़ और सोने का दान करें। इसके अतिरिक्त हल्दी का भी दान कर सकते हैं।
शुक्रवार के दान में आप सफ़ेद रंग की चीज़ों का दान करें। इस दिन नमक, खीर, वस्त्र और केसर का दान करने से माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। शनिवार का दिन शनिदेव को समर्पित है और शनिदेव को काला रंग प्रिय होता है, इसलिए शनिवार के दिन आपको काले रंग की चीज़ों का दान करना चाहिए। इसलिए आप काले वस्त्र, लोहा, सरसों का तेल, काले तिल और चमड़े की चीज़ों का दान कर सकते हैं। दोस्तों, ये तो थी जानकारी कि हमें सप्ताह के किस दिन कौन सा दान करना चाहिए। अब आइए जानते हैं अगर हमें राहु और केतु को शांत करना है तो हम किन चीज़ों का दान करें। दोस्तों, अगर आपके ऊपर राहु चल रहा है तो राहु के दोषों को दूर करने के लिए लोहे का चाकू, छलनी, जौ, सीसा, तिल, कोयला, सरसों, सप्तधान्य, कंबल, नीला वस्त्र, गोमेद आदि का दान रात्रि के समय करना चाहिए। उड़द की दाल, सफ़ेद तिल्ली, नीला कपड़ा, लोहा, नीला फूल, गेहूं, नीला फल, सरसों साबुत, नारियल, दक्षिणा, सुपारी, ये सब चीज़ें राहु के दान के लिए उपयुक्त होती हैं। इन सब चीज़ों का दान शनिवार के दिन करना चाहिए। अब जानते हैं हमें केतु की शांति के लिए किस चीज़ों का दान करें। केतु की शांति के लिए या केतु की अशुभता से बचने के लिए लोहा, तिल, तेल, दो रंगे या चितकबरे कंबल या फिर कोई अन्य वस्त्र जो कि चितकबरा हो या दो रंग का हो, शस्त्र, बाजरी, लहसुनिया और स्वर्ण का दान निशा काल में करना चाहिए। इन सब चीज़ों का दान हमें शनिवार के दिन करना है। इसके अतिरिक्त काला कपड़ा, काला फूल, काला फल, काजल, सात प्रकार के धान, सात प्रकार के अनाज, नारियल, दक्षिणा, सुपारी, इन सब चीज़ों का दान भी करना चाहिए। ये तो थी जानकारी कि हमें किस दिन किस चीज़ का दान करना चाहिए। और आइए अब जानते हैं कि हमें कब क्या दान नहीं करना चाहिए या किस व्यक्ति को क्या दान नहीं करना चाहिए। आपने अक्सर सुना होगा कि यदि ग्रह खराब हैं तो इसके लिए ये दान ना करें या ऐसा दान करने से इस ग्रह का शुभ फल मिलने लगेगा। क्या आपको मालूम है कि ज्योतिष में कुछ ऐसी भी विशेष परिस्थितियां हैं जिससे आपको कुछ विशेष प्रकार का दान करने से बचना होता है? तो चलिए हम जानते हैं कि किन परिस्थितियों में क्या दान नहीं करना चाहिए। दोस्तों, झाड़ू को कभी भी दान नहीं करना चाहिए। झाड़ू को लक्ष्मी का सूचक माना जाता है। झाड़ू को दान करने से घर में धन नहीं टिकता है। शास्त्रों के अनुसार स्टील से निर्मित चीज़ों को भी दान नहीं करना चाहिए, इससे घर की सुख और शांति नष्ट हो जाती है। शनि देव को तेल अर्पित करना शुभ माना जाता है, लेकिन खराब और प्रयोग किया गया तेल दान करने से अशुभ फलों की प्राप्ति होती है।
किसी भूखे हुए व्यक्ति को ताज़ा भोजन दान करने से पुण्य की प्राप्ति होती है। वहीं अगर उसे हम बासी भोजन दान दें तो ये बहुत ही अशुभ होता है। ऐसा करने से विवाद और कोर्ट कचहरी में धन व्यर्थ भी खर्च होता है। दोस्तों, आपकी कुंडली में जब सूर्य मेष राशि में स्थित हो तो उस व्यक्ति को लाल रंग की वस्तुओं का दान नहीं करना चाहिए। जिनकी कुंडली में सूर्य सिंह या फिर वृश्चिक राशि में बैठा हुआ है, ऐसे व्यक्ति के लिए लाल किताब में कहा गया है कि इन्हें सूर्य से संबंधित वस्तुएं जैसे गुड़, गेहूं, तांबे की वस्तुएं इत्यादि का दान नहीं करना चाहिए। जो लोग इनका दान करते हैं उनका सूर्य मंदा हो जाता है और सूर्य से प्राप्त होने वाले शुभ फलों में कमी आती है। इससे नौकरी में अधिकारी से मतभेद हो सकता है, सरकारी कार्यों में बाधा आती है, पिता या पैतृक संपत्ति के सुख में कमी आती है। जिनकी जन्मपत्री में सूर्य सातवें अथवा आठवें घर में बैठा हुआ है उन्हें सुबह और शाम के समय दान नहीं देना चाहिए। इससे धन की हानि होती है और आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। अगर आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा वृष राशि में हो तो आपको दूध, जल आदि का दान कदापि नहीं करना चाहिए। जिस व्यक्ति की कुंडली में चंद्रमा दूसरे या फिर चौथे भाव में बैठा हो उसे माता से सुख मिलता है, सुख सुविधाओं में वृद्धि होती है तथा शारीरिक और मानसिक सुख शांति की प्राप्ति होती है। जो व्यक्ति चंद्र से संबंधित वस्तुएं जैसे मोती, दूध, चीनी, चावल का दान करता है उनका चंद्रमा मंदा हो जाता है। चंद्र से संबंधित शुभ फलों में कमी आती है। जिनकी जन्मपत्री में चंद्रमा छठे भाव में होता है उन्हें धर्मार्थ हैंड पंप नहीं लगाना चाहिए। अगर आपकी कुंडली में मंगल मकर राशि में हो तो आपको भूमि संपत्ति या स्वर्ण, तांबे की वस्तुएं या मंगल संबंधी दान नहीं करना चाहिए। मंगल शुभ वाले व्यक्ति के लिए मिठाई का दान करना वर्जित बताया गया है। इन्हें मसूर की दाल, बेसन के लड्डू या फिर लाल वस्त्रों का दान नहीं करना चाहिए। अगर आपकी जन्म कुंडली में बुध की स्थिति कन्या राशि में हो तो आपको हरे वस्त्र या हरी वस्तुओं का दान नहीं करना चाहिए। बुध को बुआ, मौसी, बहन, व्यवसाय एवं बुद्धि का कारक कहा जाता है। बुध मजबूत वाला व्यक्ति बुध से संबंधित वस्तु जैसे मूंग की दाल, कलम, हरा वस्त्र, घड़ा दान करता है तो बुद्धि भ्रमित होती है। बुध से संबंधित रिश्तेदारों को कष्ट होता है। अगर आपकी जन्म कुंडली में बृहस्पति कर्क राशि में है तो आपको पीले वस्त्र, पीली वस्तुएं और धार्मिक पुस्तक का दान नहीं देना चाहिए।
जिन व्यक्तियों की कुंडली में गुरु सातवें घर में बैठा है, उस व्यक्ति को नए वस्त्रों का दान नहीं करना चाहिए। जो व्यक्ति ऐसा करता है, उन्हें खुद ही वस्त्रों की कमी हो जाती है। गुरु नवम भाव में, सप्तम भाव में, चौथवें या फिर प्रथम भाव में शुभ स्थिति में बैठा हो तो पीली वस्तुओं का दान नहीं करना चाहिए। इससे आर्थिक समस्याएं का सामना करना पड़ सकता है। जिनकी कुंडली में शुक्र मीन राशि में होता है, उन्हें ऐश्वर्यपूर्ण वस्तुएं जैसे मनोरंजन और सौंदर्य से संबंधित वस्तुएं किसी को दान या भेंट स्वरूप नहीं देनी चाहिए। शुक्र को भौतिक सुख सुविधा प्रदान करने वाला ग्रह कहा जाता है। जिनकी कुंडली में शुक्र दूसरे या फिर सातवें घर में हो, वृष अथवा तुला राशि में बैठा हो, उन्हें रेडीमेड वस्त्रों का दान नहीं करना चाहिए। ऐसे व्यक्ति को श्रृंगार की वस्तुओं का भी दान नहीं करना चाहिए। अगर शनिदेव की स्थिति जन्म कुंडली में आपकी उच्च राशि में हो, अर्थात तुला तुला राशि में हो, तो उसे व्यर्थ परिश्रम और भ्रमण नहीं करना चाहिए और लोहा, सरसों का तेल, कोयला आदि का दान ना करें। शनि दोष से मुक्ति के लिए ज्योतिष शास्त्र में तेल, तिल, लोहा, काले वस्त्रों का दान करने के लिए कहा जाता है। इसके विपरीत कुंडली में अगर शनि तुला राशि, मकर राशि या कुंभ राशि में हो तो इन वस्तुओं को दान में नहीं देना चाहिए। इससे शनि मंदा होता है, अर्थात शनि के शुभ फलों में कमी आ जाती है। व्यक्ति को लाभ के बदले नुकसान उठाना पड़ सकता है। राहु यदि कन्या राशि में हो तो स्वराशि का तथा वृष, वैश्य एवं मिथुन राशि में होने पर उच्चता को प्राप्त होता है। ऐसी स्थिति में नीले, भूरे रंग के पदार्थों का दान नहीं करना चाहिए। मोरपंख, नीले वस्त्र, कोयला, जौ, जौ से निर्मित वस्तुएं इत्यादि का दान किसी को ना करें, अन्यथा ऋण का भार चढ़ने लगेगा। अन्न का कभी भी भूल से अनादर नहीं करना चाहिए और ना ही भोजन करने के पश्चात थाली में जूठन छोड़नी चाहिए। केतु अगर मीन राशि में हो तो गृह स्वामी तथा वृश्चिक एवं धनु राशि में होने पर उच्चता को प्राप्त होता है। भूरे रंग के चित्र, वस्त्र, कंबल, तिल या तिल से निर्मित पदार्थ आदि का दान नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, ये तो थी जानकारी कि हमें किस दिन किस चीज़ का दान करना चाहिए और हमें कब कौन से दान से बचना चाहिए। भगवान भोलेनाथ की कृपा आप सब पर बनी रहे। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।